Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा कि आप Dynamic Ads कैसे बना सकते हो। ठीक है जी, Dynamic Ads कौन सी होती हैं सबसे पहले तो जैसे मैंने आपसे शॉपिंग कैंपेन्स बनाते समय बात की थी कि सपोज करो कोई यूजर आपके वेबसाइट पे आता है और कोई product देखता है और वो product नहीं खरीदता, तो उसको, उस यूजर को उसने जो product देखा था वो वाला product दोबारा हर जगह दिखने लगे, उसे हम कहते हैं Dynamic Ads. ठीक है, और Dynamic Ads बनाने के लिए जो जो चीजें करनी होती हैं वो हम सब पहले ही कर चुके हैं। हम अपना टैग सेटअप कर चुके हैं, हम, अ, डायनामिक फीड के लिए प्लगइन इंस्टॉल कर चुके हैं, हम सारा काम कर चुके हैं। तो अभी हमें सीधे ऐड बनानी है, राइट। जब हमने Google Ads का सेटअप किया था, Google Ads के टैग का सेटअप किया था, तो google जो है वो अपने आप कुछ ऑडियंसेस आपके लिए बना देता है, अपने आप कुछ ऑडियंसेस बना देता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ टूल्स एंड सेटिंग्स में जाके ऑडियंस मैनेजर के अंदर जाऊं, ठीक है जी, टूल्स एंड सेटिंग्स में गया, देन मैं गया ऑडियंस मैनेजर के अंदर, देन आप देखो यहाँ पे कुछ ऑडियंसेस बनी होंगी। ठीक है, कौन सी ऑडियंस बनी होगी देखो, पास्ट बायर्स, ऐसे लोग जिन्होंने पास्ट में product खरीदा है। Then you have product viewers, ऐसे लोग जिन्होंने product देखा है। Then you have shopping cart abandoners, ऐसे लोग जिन्होंने शॉपिंग कार्ट अबेंडन किया है। ठीक है, ये ऑडियंस ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गई थी जब हमने टैग वगैरह सेटअप किया था। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें इन लोगों को ऐड दिखानी है, राइट। तो सपोज करो ये है प्रोडक्ट व्यूअर्स, तो जिस जिसने मेरा product देखा है मैं उस उसको ऐड दिखाना चाहता हूं। ठीक है, तो मैं सीधे ये वाली ऑडियंस सेलेक्ट करूंगा और इसे मैं डायनामिक एड दिखा दूंगा। डायनामिक एड दिखाने से होगा क्या, सपोज करो इसने एक, अ, पर्टिकुलर टी शर्ट देखी मेरी, है ना। अब सपोज करो इसने वो टी शर्ट देखी बट खरीदी नहीं। ठीक है, इस बंदे ने क्या किया, इस बंदे ने एक टी शर्ट देखा बट खरीदा नहीं। तो अब होगा क्या, अगर मैंने डायनामिक एड बनाया हुआ है तो जैसे ही ये मेरी, मेरी वेबसाइट छोड़ेगा इसे मेरी ऐड हर जगह दिखने लगेगी। ठीक है, इसे ही हम कहते हैं Dynamic Ads. इसके लिए हम फीड वगैरह का सेटअप पहले ही कर चुके हैं, ऑडियंस google हमारी ऑलरेडी बना चुका है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना ऑटोमेटिकली क्रिएटेड, google ने ऑटोमेटिकली क्रिएट कर दिया है। तो अब हमें बस ऐड बनाना है। ठीक है, तो ऐड हम कैसे बनाएंगे, सिंपल हम करेंगे प्लस और हम करेंगे न्यू कैंपेन। ठीक है, और हम करेंगे create a campaign without a goal और हम लेंगे डिस्प्ले। क्या लेंगे, डिस्प्ले, और स्टैंडर्ड डिस्प्ले कैंपेन। यहाँ पे कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, आप इसे सिंपल कर दोगे कंटिन्यू और यहाँ पे लिख दोगे नाम, तो लिख देता हूं मैं डायनामिक एड। और सपोज मैं पूरे इंडिया में दिखाना चाहता हूं, यहां मुझे करना नहीं कुछ, लैंग्वेज में सारी छोड़ देता हूं।
और बिडिंग मैं यहाँ पे कर देता हूँ सेटअप बिड डायरेक्टली और एनहांस सीपीसी को हटा दो। यहाँ पे हमें रखना है मैनुअल सीपीसी। डेली कितने खर्च करना चाहते हो, से मैं करना चाहता हूँ हजार रुपए। डिलीवरी मेथड में रखूंगा स्टैंडर्ड, देन मैं आऊंगा additional setting, ad rotation same में रख दूंगा, एड शेड्यूल में ऐसे ही छोड़ दूंगा, एंड डेट छोड़ दूंगा, डिवाइसेस सब पे रखूंगा, फ्रीक्वेंसी कैपिंग में छोड़ दूंगा, कैंपेन यूआरएल मुझे करने की जरूरत नहीं है। डायनामिक फीड में मुझे करना है यूज डेटा फीड और यहाँ से मुझे अपनी डेटा फीड चूज कर लेनी है, ठीक है। कोई फिल्टर विल्टर हम लगाते नहीं, जितने प्रोडक्ट हैं हम उन सबको रखते हैं। कन्वर्जन बाय डिफॉल्ट हम Google Ads परचेज यूज कर रहे हैं तो हम Google Ads परचेज रखेंगे, कोई हमें अलग से नहीं करना। कंटेंट एक्सक्लूजन कुछ नहीं करना। एड ग्रुप हम सिंपल लिख देते हैं प्रोडक्ट व्यूअर्स, ठीक है जी। और ऑडियंसेस में जाओगे, अब सीधे जाओगे ब्राउज में, अब जाओगे रीमार्केटिंग में, जाओगे वेबसाइट विजिटर में और यहाँ पे ले लोगे प्रोडक्ट व्यूअर्स, ठीक है। डेमोग्राफिक में कुछ नहीं करना, कंटेंट टारगेटिंग कुछ नहीं करना, इसको यहाँ से कर दोगे ऑफ। एक क्लिक के कितने पैसे देना चाहते हो, से मैं पंद्रह रुपए देना चाहता हूं, मैंने लिख दिया पंद्रह। अब क्रिएट योर एड, तो सिंपल आप यहाँ कर दोगे new ad, upload display ad. देखो डायनेमिक फीड इसने यहाँ पे ले ली, आप बस एक इमेज चूज कर लो और जो कि google दिखा सकता है, ठीक है। कोई भी एक इमेज हम ले लेते हैं, तो यहाँ पे कुछ है क्या, हाँ तो सपोज मैं ये वाली ले लेता हूँ इमेज। google इमेजेस डायनामिकली क्रिएट कर देगा। यहाँ पे देखो इमेज छोटा है तो क्या करें, ये ले लेते हैं, शायद ये हो जाए। देखो कुछ इमेज साइज की प्रॉब्लम हो रही है, बट अगेन कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको करना क्या है, जस्ट यहाँ पे एक इमेज अपलोड करनी है और आपको यहाँ पे अपना यूआरएल डालना है, राइट। अब एक चीज ध्यान देनी है, क्योंकि Dynamic Ads हैं तो google आपकी फीड से यूआरएल वगैरह डायनामिकली ही क्रिएट करेगा, ठीक है। वहां से वो डायनामिकली यूआरएल्स क्रिएट हो जाएंगे, google वहीं पे भेजेगा, google इस यूआरएल पे नहीं भेजेगा। जो यूआरएल वो डेटा फीड से ले रहा है google उसी यूआरएल पे यूजर्स को भेजेगा। तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सिंपल यहाँ से एक फाइल अपलोड करनी है, यहाँ पे अपने होम पेज का लिंक डाल दो, यहाँ पे आप अपना यूआरएल डाल दो, होम जो एक फाइल डाल दो, कोई भी एक इमेज डाल दो। अभी साइज की प्रॉब्लम हो रही थी इसलिए दिक्कत हो रही थी। यहाँ पे आप क्लिक करोगे सपोर्टेड साइजेस एंड फॉर्मेट, तो ये अलग-अलग साइज की इमेजेस हैं जिसमें से आप कोई भी साइज की इमेज चूज कर सकते हो, ठीक है। और उसके बाद आपको सिंपल करना है क्रिएट कैंपेन, ठीक है जी। सिंपल यहां से करोगे क्रिएट कैंपेन तो आपकी डायनामिक एड क्रिएट हो गई, ठीक है। फिर अब क्या होगा, कोई भी आपका प्रोडक्ट देखेगा, उसे छोड़ के किसी और वेबसाइट पे जाएगा तो उसे आपकी एड दिखने लगेगी। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल, ठीक है जी। तो ये था आपका डायनामिक एड। अगेन इसके लिए जो मेजर काम था वो हम पहले ही कर चुके हैं, अपना फीड सेटअप, टैग सेटअप। तो ये करने में आपको बहुत ही ज्यादा कम समय लगेगा, ठीक है। Thank you so much for watching this lesson.